इस वक्त अपनी स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देखते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो है जिस ब्लॉक के हवाले से, वो Overseas Prime 1 sector H के हवाले से है। ये सेक्टर Overseas Prime का ओवरऑल मास्टर प्लान है और इसमें रोड के राइट साइड पे नहीं, ये एंट्रेंस रोड 1 है। अभी इसे गेट का कंस्ट्रक्शन का काम का कहा गया था लेकिन अब तक स्टार्ट नहीं हुआ इस पर, और इसकी मेन रोड की यहाँ तक कारपेटिंग जो है मुकम्मल हो चुकी है। और इससे आगे ये वाला जो पार्ट है ये सारा भी कच्चा है, लेकिन इसकी डेवलपमेंट जो साइड वाइज अभी चल रही है। ये जो ब्रिज है ये मुकम्मल ऑपरेशनल हो चुका है। अगर आप प्राइम 1 में इस रास्ते से आते हैं तो आप डायरेक्टली एग्जीक्यूटिव ब्लॉक में एंट्रेंस लेके overseas east overseas central block में जा सकते हैं। अगर हम प्राइम एच ब्लॉक की बात करें तो मैं आपको गूगल अर्थ लोकेशन में जो बाकी मैप है, इसका ओल्ड मैप था उसकी विजिबिलिटी दिखाता हूँ। ये ओल्ड मैप था ओवरसीज़ सेक्टर प्राइम एच का और ये न्यू मैप है। अब दोनों मैप में जो चेंजेस आए हैं, जो आप डिफरेंस फील कर सकते हैं सेंटर में इस लोकेशन पे, यानी कि पहले मास्टर प्लान में इस ब्रिज की एक्सेस मौजूद नहीं थी, यानी इस ब्रिज की तरफ रास्ता नहीं जाता था। अब इस ब्रिज की तरफ प्रॉपरली रास्ता बना दिया गया और यहाँ पे सेंट्रल में सेक्टर एच के ब्लॉक के सेंटर में बिल्कुल यहाँ पे आठ आठ मरला के मेन कमर्शियल प्लॉट्स रख दिए गए हैं। अब इन कमर्शियल प्लॉट्स के बारे में भी सोसाइटी ने पोजेशन जो है Overseas Prime में जितने प्लॉट्स हैं, वो रेजिडेंशियल हैं, वो कमर्शियल हैं, वो कोई भी सेक्टर आता है, उनके तमाम ब्लॉक्स का पोजेशन अवेलेबल है। अब मैं चूँकि इसका ओल्ड मैप रेजोल्यूशन ज़रा बेहतर है तो मैं आपको ओल्ड मैप से एक्सप्लेन करता हूँ कि ओल्ड मैप के मुताबिक अभी जो डेवलपमेंट है वो किस फेज़ में चल रही है, और इसमें गूगल अर्थ लोकेशन की मदद से आप इस पूरे मैप को टैली भी कर सकते हैं। इवन दो गूगल पे भी जो इमेजेस हैं वो अपडेटेड नहीं है, लेकिन आप इसको फिर भी वेरीफाई कर सकते हैं अपने पास खुद घर बैठ के। तो आपको इसमें डिटेल एक्सप्लेन करता हूँ। ये सब गूगल अर्थ की सूरत हाल है। नीचे जो ज़मीन पे है यहाँ तक कारपेटिंग मैंने बात की मुकम्मल हो चुकी है। एंट्रेंस रोड यहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ तक कारपेटिंग मुकम्मल हो चुकी है। और ये राउंड अबाउट, ये इवन तो जो आपको गूगल अर्थ पे चीज़ें नज़र आ रही हैं, एक्चुअल साइट अभी आप देख लेंगे तो आपको बहुत चीज़ें डिफरेंस नज़र आएगा। यानी यहाँ पे सेंटर में हॉर्टिकल्चर बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा। ये इसकी गूगल के जो लास्ट अपडेटेड इमेजेस हैं साइट पे, वो इमेजेस हैं, यस, इसमें लास्ट जो अपडेटेड इमेज अवेलेबल है दैट इज़ नवंबर 2021 की। अब इससे जो लेटेस्ट इमेजेस हैं तकरीबन 10 माह पुरानी इमेजेस सैटेलाइट की आपको नज़र आ रही हैं। लेटेस्ट इमेजेस अभी तक अपडेट नहीं है, लेकिन फिर भी आपको मैं डिटेल से एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये सेंटर में जो ये वाला पार्ट बनता है, इस पर सारा हॉर्टिकल्चर काम मुकम्मल हो चुका है। इस तरह भी सारा हॉर्टिकल्चर काम मुकम्मल हो चुका है। इवन तो यहाँ पे जितना सेवरेज काम है, स्ट्रीट लाइट्स का लगना सेक्टर की मेन रोड्स पे, वो भी मुकम्मल है। और बाकी इस तरफ जो मेन रोड है इसके सेंटर में भी हॉर्टिकल्चर काम मुकम्मल हो चुका है। कारपेटिंग इस पार्ट तक मुकम्मल है और आगे वाले पार्ट में अभी कारपेटिंग रहती है। लेकिन वैसे अगर हम सेक्टर एच की बात करें ओवर ओवरऑल के सेक्टर एच में डेवलपमेंट के अलावा इसकी चार साइड्स की, तो नॉर्थ साइड पर अगर बात करें तो ऊपर वाली साइड पे इसके सेक्टर एफ आता है, प्लस जो Access Road बनता है न्यू मैप के मुताबिक वो आता है आपका, यानी कि जो ओवरसीज़ ईस्ट को कनेक्ट करता है विद Overseas Prime जिस ब्रिज के थ्रू, तो ये इस साइड पे ये वाला पार्ट आता है नॉर्थ साइड पे। ईस्ट साइड पे अगर बात करें Sector G आता है और Sector G में 10 मरला के प्लॉट्स हैं, कुछ मेन रोड प्लॉट जो हैं वो कनाल के प्लॉट्स भी हैं और कुछ कॉर्नर प्लॉट हैं विद कैटेगरी, यानी कि जैसे ये प्लॉट नंबर इधर बनता है। अगेन इस मैप की न्यू मैप की रेजोल्यूशन ठीक नहीं है, इवन तो मैंने ये स्मार्ट की वेबसाइट से डाउनलोड किया था, इस रेजोल्यूशन ठीक नहीं है, तो मैं ओल्ड मैप पे आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ।
ओके, ये ओल्ड मैप है, इसमें जैसे ये वाला कॉर्नर प्लॉट है, ये भी सारे ओवरऑल ब्लॉक में सिर्फ 10 मरला के प्लॉट और कनाल के प्लॉट सिर्फ मेन रोड पे और मेन रोड की बैक के हैं। लेकिन जो आमतौर पे कॉर्नर प्लॉट हैं वो कैटेगरी प्लॉट हैं, वो एक्स्ट्रा लैंड के साथ हैं, तो डेफिनेटली वो कनाल के प्लॉट हैं। जैसे ये प्लॉट है 59 नंबर प्लॉट है, इस तरह 31 हो गया, 81 हो गई। कनाल ना हुआ तो एटलीस्ट पंद्रह पंद्रह मरले के प्लॉट ये हैं। ये 45 नंबर जो प्लॉट है ये मोस्ट प्रोबेबली एक्स्ट्रा लैंड के साथ ही होगा। एक्स्ट्रा लैंड से मुराद है कि यहाँ पे 10 मरले का प्लॉट होगा, लेकिन एक्स्ट्रा लैंड के चार्जेस पे करके आप यहाँ पोजीशन ले सकते हैं। अब ये जो सेक्टर H की चार साइड्स हैं, नॉर्थ साइड पे बता दें सेक्टर F है, उसके अलावा आपका Access Road जो ब्रिज को कनेक्ट करता है वो साइड बनती है। ईस्ट साइड पे Sector G है। अगर हम इसकी बात करें साउथ साइड पे, साउथ साइड पे मेन रोड कमर्शियल्स प्लस उसके बाद सेक्टर K आता है। और हम बात करें वेस्ट साइड पे, तो वेस्ट साइड पे इसके जो अपार्टमेंट्स हैं। अब इन अपार्टमेंट बिल्डिंग की खास अहमियत ये है कि ये अपार्टमेंट बिल्डिंग सिग्नेचर बिल्डिंग होंगी जो गोल्फ कोर्स फेसिंग होगी। और गोल्फ कोर्स पे इस वक्त अगर कोई बंदा फिटनेस करना चाहे साइट पर जाके, एक चीज़ जो स्मार्ट सिटी वाले बहुत ज़्यादा स्पीड से काम करें, जिसकी स्पीड कंपैरिजन टू बाकी किसी ब्लॉक से कंपैरिजन नहीं कर सकते आप, तो उसकी गोल्फ कोर्स की है कि इसके 9 होल्स जो हैं वो 2023 अगस्त तक मुकम्मल कर लिए जाएंगे, यानी अगले साल इसी टाइम तक 9 होल्स मुकम्मल ऑपरेशनल होंगे। और गोल्फ कोर्स के लिए जो प्रॉपर मेंटेनेंस बिल्डिंग है यहाँ पे, उस पर कंस्ट्रक्शन का काम बड़ी तेज़ी से हो रहा है। अब यहाँ पे इमेजेस उस तरह से अपडेटेड नहीं है, ये मेंटेनेंस बिल्डिंग है, लेकिन एनी केस अगर आप साइट विजिट करते हैं तो आपको तमाम डिटेल्स जो एक्चुअल साइट पर मिल जाएंगी। अगर हम बात करें जी एक्चुअल इसकी ग्राउंड रियलिटी के अलावा यहाँ पे देखते हैं गूगल अर्थ पे कि जो चेंजेस हैं ब्लॉक H में, वो क्या चेंजेस हैं। ये ब्लॉक H है स्पेसिफिकली। अब इस ब्लॉक H को अगर मैं टाइम लाइन को पीछे की तरफ करूँ और तो आप देख लेंगे कि आपको आइडिया हो जाएगा कितनी डेवलपमेंट हुई है। जुलाई 2020 में ये इमेजेस कुछ साइट कुछ यूँ दिखाई देती थी। अगर उसे थोड़ा प्रीवियस देखें मई 2021 में तो साइट कुछ यूँ दिखाई देती थी। उससे प्रीवियस देखें आप जनवरी 2021 में तो आपको साइट कुछ यूँ दिखाई देती थी। और उससे अगर प्रीवियसली जाके देखें आप जुलाई 2020 में, यानी कि जब प्राइम ब्लॉक को लॉन्च नहीं किया गया था और यहाँ पे एक पुरानी सोसाइटी थी नेशनल हाउसिंग के नाम पे, प्राइम ब्लॉक का ये वाला पार्ट जो जुलाई 20 की इमेजेस हैं, ये जुलाई 2020 की, यानी आज से तकरीबन 2 साल पहले की जो इमेजेस हैं, यहाँ पे आपको ये पुराना गेट भी नज़र आ रहा होगा जो नेशनल हाउसिंग के नाम पे था, जो बाद में सोसाइटी ने capital smart city के इंतजामिया ने पूरी सोसाइटी खरीद ली थी। और ये उनकी कुछ आपको ओल्ड स्ट्रीट्स भी नज़र आ गई थी। फिर इनको डिमोलिश करके दोबारा से नई सोसाइटी, नया ब्लॉक यहाँ पे एक लॉन्च किया गया। सोसाइटी बिल्कुल छोटी सी थी, तो इस सोसाइटी को पूरी उन्होंने साइड वाइज ये जो लैंड थी इस तरफ, ये आपको जो लैंड नज़र आ रही है Sector G की है, सेक्टर H की है, पार्शली सेक्टर E की भी है और पार्शल सेक्टर F की भी लैंड है। बाकी जो A B C D E की लैंड है वो मुकम्मल लैंड सोसाइटी ने न्यू प्रोक्योरमेंट की थी और इसके साथ ये वाली जो लैंड थी ये बनी बनाई सोसाइटी प्रोक्योर की थी। इन एनी केस ये पूरी सोसाइटी डिमोलिश करके नई सोसाइटी, नया नए अपने मैप के मुताबिक चीज़ें तैयार की गई। तो ये अब मैं दोबारा इमेजेस को रिवर्स करता हूँ, यानी अगर आप 2020 से 2022 की तरफ आते हैं तो आपको चेंजेस यहाँ पे साइड पे ब्लॉक H में फील हो जाएंगे। जुलाई 2020, then जनवरी 2021, then मई 2021, then July 2021 and then November 2021। इस वक्त ये साइट पे मोस्ट गूगल अर्थ पे जो मोस्ट अपडेटेड इमेज पड़ी हुई है वो यही वाली है। इस इमेज के मुताबिक भी यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको ये जो Access Road है, ये जो इस तरफ आगे मूव करता है फ्रॉम गेट 1 टू गेट 2, आपको प्रॉपर इसका जो लेआउट प्लान है वो नज़र आता है कि लेआउट प्लान कनेक्टिंग रोड की। आज की डेट में ये रोड यहाँ से लेके तकरीबन इस पार्ट तक कारपेटिंग हो चुकी है। ये पार्ट अभी तक कच्चा ही है, ये वाला सारा पार्ट, और इस साइड से इस वाले पार्ट तक मुकम्मल कारपेटिंग हो चुकी है। और यहाँ पे सेंटर में जो हॉर्टिकल्चर काम है वो मुकम्मल हो चुका है। इस तरफ ये वाला जो पार्ट है हॉर्टिकल्चर का ये मुकम्मल हो चुका है। जैसे मैंने बात की थी ये वीडियो स्पेसिफिकली Block H के हवाले से है, तो इसमें नॉर्थ साइड पर अगर देखें तो मैंने कहा था Block F है जो मुकम्मल डेवलप ना सही, लेकिन एटलीस्ट इस हालत में है कि अगर कोई बंदा चाहे तो अपना possession अप्लाई कर सकता है। इसमें सिर्फ एक स्ट्रीट की कारपेटिंग हुई है जो 2 कनाल और 4 कनाल को डिवाइड करती है। इसके अलावा अगर देखें ईस्ट साइड पर तो Sector G है, इससे तमाम स्ट्रीट्स की कारपेटिंग हो चुकी है। इसमें कोई स्ट्रीट ऐसी नहीं जिसकी कारपेटिंग ना हो, और कोई स्ट्रीट ऐसी नहीं है जिस पर सीवरेज काम ना हुआ, और कोई स्ट्रीट ऐसी नहीं जहाँ पे स्ट्रीट लाइट्स ना लगी हो। तो इस ब्लॉक में तकरीबन तमाम चीज़ें मुकम्मल है। इवन तो ये मेन रोड के प्लॉट्स हैं कनाल के, इन पर सोसाइटी इटसेल्फ विलास भी कंस्ट्रक्ट कर रही है, तो ये विलास भी आने वाले दिनों में शायद सेल में आए, लेकिन अभी फॉर द टाइम बीइंग कोई विलास सेल में नहीं है, ये आने वाले दिनों में सेल में आएंगे। और अगर हम बात करें इसकी वेस्ट साइड पे, तो वेस्ट साइड पे जो डेवलपमेंट है ये सारा एरिया ब्राउन हो चुका है। इवन तो ये मैप का पार्ट है गूगल अर्थ पे, ये सारा Block H का पार्ट है। यहाँ पे 1 कनाल के प्लॉट्स हैं, काफ़ी ज़्यादा प्लॉट्स हैं, थोड़े बहुत प्लॉट्स भी नहीं। 1 कनाल के हिसाब से जो सबसे बड़ा ब्लॉक है Overseas Prime 1 में, वो Block H ही है, इससे बड़ा कोई ब्लॉक नहीं है। यानी कि अगर मैं बाकी तमाम प्लॉट्स, तमाम blocks के मिला लूँ, कनाल के प्लॉट सिर्फ, सेक्टर बी के भी तमाम प्लॉट्स मिला लूँ, सेक्टर एफ के भी तमाम प्लॉट्स मिला लूँ, सेक्टर एफ के तो मैं हर 2 कनाल और 4 कनाल के प्लॉट भी मिला लूँ, और Sector G के भी तमाम कनाल के प्लॉट मिला लूँ, तो Sector H फिर भी बड़ा ब्लॉक बनता है। इतना यहाँ पे बड़ा रकबा है। और तमाम के तमाम प्लॉट सोसाइटी की तरफ से ये ऑफरिंग है कि आप अपनी प्लॉट पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। अब आते हैं इसकी साउथ साइड पे, तो नीचे वाली साइड पे देखें तो यहाँ पे अभी तक ब्राउनिंग भी नहीं हुई और ये एक्चुअल भी ब्राउनिंग नहीं हुई। यहाँ पे गूगल अर्थ पे भी ब्राउनिंग शो नहीं कर रहा और एक्चुअल भी ये लैंड इसी तरह आपको जंगल से नज़र आएगा। एक्चुअली यहाँ पे एज सच कोई डेवलपमेंट स्टार्ट नहीं हुई। इनफैक्ट जो मोटर ये इसके एंट्रेंस रोड के लेफ्ट साइड पे जितना एरिया है, एंट्रेंस रोड 2 के लेफ्ट साइड पे, ये तमाम एरिया भी नॉन डेवलप्ड है। यहाँ पे बहुत सारे सेक्टर्स आते हैं, जे है, के है। न्यू मैप पे अगर आप देखें तो आपको यहाँ पे सेक्टर के मिलता है, सेक्टर एम मिलता है, सेक्टर एल मिलता है, सेक्टर जे मिलता है। J Block का भी यहाँ पे मैप रिवाइज हुआ है, जहाँ पे 7 Marla और 10 Marla की कटिंग्स आ गई हैं। और इसके अलावा यहाँ पे सेक्टर के में कनाल और 2 कनाल की कटिंग है। हाँ, सेक्टर के और सेक्टर H, जो सेक्टर H के बाद जो बड़ा सेक्टर बनता है कनाल और 2 कनाल के प्लॉट का, वो सेक्टर के है। और सेक्टर एम भी अपनी जगह, यहाँ पे पहले सेक्टर एम ओल्ड मैप पे, यानी ओल्ड मैप पे ये सेक्टर एम में 5 Marla की कटिंग थी, अभी यहाँ पे सेक्टर एम को कन्वर्ट करके 7 Marla और 10 Marla में कन्वर्ट कर दिया गया है। ये ओल्ड मैप पे देखें तो यहाँ पे 5 Marla कटिंग्स नजर आती हैं और न्यू मैप पे यहाँ पे इस एम ब्लॉक को इस जगह करके इसको कमर्शियल कर दिया गया है और इस जगह यहाँ पे J Block लाया गया है मैप पे, ताकि यहाँ पे 7 Marla और 10 Marla की कटिंग्स हैं। अभी सोसाइटी ये वाली साइड जिनका रकबा, जिन लोगों के प्लॉट जिन्होंने सेलेक्ट किए थे प्लॉट या balloting में जिनके प्लॉट्स रोड के इस तरफ निकले हैं, उन लोगों को डेफिनेटली इस possession का कोई फ़ायदा नहीं है। उन लोगों को फ़ायदा है जिनके रोड के उस तरफ प्लॉट हैं। तो अगर हम काउंट करें टोटल एरिया वाइज के एरिया से कितना बनता है, तो आपको मैं वो भी गूगल अर्थ पर ड्रॉ करके बता देता हूँ कि इसका टोटल रकबा इस सेक्टर कितना बनता है।
एरिया वाइज अगर देखें, हम गेट वन से स्टार्ट करें, ये आपका Overseas Prime 1 का गेट यहाँ से स्टार्ट होता है। हम एकड़ में एटलीस्ट आपको आइडिया मिल जाएगा कितने एकड़ का ब्लॉक, जो डेवलप एरिया है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। टोटल मैं प्राइम, प्राइम ब्लॉक की बात बिल्कुल नहीं कर रहा कि जो एरिया डिलीवर्ड है सोसाइटी की तरफ से, यानी कि जिस पे आप पोजीशन अप्लाई कर सकते हैं, उसका टोटल रकबा कितना बनता है। ओके, टोटल इस एरिया का जो रकबा बनता है वो बनता है तकरीबन 588 एकड़, और किलोमीटर्स में अगर देखा जाए नहीं कि इसकी बाउंड्री वॉल पर सिर्फ आप ट्रैवल करते हैं, तकरीबन 6.89 किलोमीटर का डिस्टेंस बनता है। ये आप इटसेल्फ भी गूगल अर्थ पे नोट डाउन कर सकते हैं। मैं इसमें आपको ज़रा रिमूव कर देता हूँ नीचे से, ताकि आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल जाए। ये Overseas Prime 1 का एरिया है। आपको जो ये वाली साइड नज़र आ रही है Overseas Prime 1 की, मैं थोड़ा सा इसको इधर रख देता हूँ। अब जो ये साइड आपको नज़र आ रही है सारी, इस सारे एरिया में जो है पोजीशन इस वक्त अवेलेबल है। सोसाइटी की तरफ से ऑफरिंग है कि आप इस पर प्लॉट लेके फ़ौरन पोजीशन लेके घर बना सकते हैं, और जिसके अपोजिट साइड पे एरिया बनता है उस तरफ अभी पोजीशन ऑफर नहीं किया जा रहा। यानी इसकी जो सिर्फ बाउंड्री की रोड बनती है तकरीबन 6.89 किलोमीटर्स की रोड है, और 588, अ, कनाल के अगर देखें, अ, five forty eight, eighty eight एकड़, सॉरी, 588 एकड़ को अगर आप कनालों में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ मल्टीप्लाई बाई 8 करना है, तो आपका जो टोटल नंबर आता है अराउंड 4704 कनाल जो है इस एरिया को सोसाइटी की तरफ से 1.5 साल के अंदर अंदर डेवलप करके पोजेशनेबल कर दिया गया है। तो जिन मेंबर्स के यहाँ प्लॉट हैं उनके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि आपको 3.5 साल का इंस्टॉलमेंट प्लान मिला था और आपको सोसाइटी की तरफ से तकरीबन 17 मंथ की कलील मुद्दत में यहाँ पे पोजेशन ऑफर कर दिया गया, तो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है सोसाइटी की तरफ से भी।